UPPCL TG2 vacancy और एग्ज़ाम डेट के रिगार्डिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर निकल कर आ रही है। इस वीडियो में बने हुए रहिएगा, मैं सारा डिटेल आप लोग के साथ में शेयर करूंगा। अगर आप इस चैनल पर नए आए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारे वीडियो देखते हैं कैंडिडेट लेकिन सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, तो जो रेड कलर से लिख कर आ रहा है उसको आपको दबा देना है और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। अच्छा लगा तो लाइक करके जाइएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता देता हूँ कि जो 600 के आसपास समथिंग आपका पोस्ट निकला हुआ था TG2 के लिए, तो सभी कैंडिडेट उसका जानना चाहते हैं कि एग्ज़ाम कब होगा और जो नए बहाली आने के लिए जो TG2 का बहाली आने वाला है वो भी कब तक आएगा। तो देखिए, मैंने आप लोग के सामने में ये थंबनेल दिखा दिया हूँ। तो चलिए मैं न्यूज़ बताता हूँ कि क्या लेटेस्ट अपडेट निकल कर आया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहले इनके बारे में आप लोग जान लीजिए। इनका नाम है, ये सर का नाम है अवधेश कुमार वर्मा जी और ये चेयरमैन है यूपी राज्य विद्युत उपभोक्ता परिषद के। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे इनका Twitter प्रोफाइल है, मैंने इनका स्क्रीनशॉट लिया हूँ। और यहाँ पे इनके फॉलोअर श्रीकांत शर्मा जी जो ऊर्जा मंत्री है उत्तर प्रदेश सरकार के, यहाँ पे इनको फॉलो करते हैं। तो देखिए, इन्होंने कुछ दिन पहले एक ट्वीट किए थे, मैंने वो पहले ट्वीट दिखाता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ कि क्या अपडेट है एग्जामिनेशन और TG2 बहाली के रिगार्डिंग। तो देखिए, ये जो ट्वीट है ये यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, डेट देख पा रहे होंगे, 15 जनवरी 2021 का ट्वीट है। और यहाँ पे पहले मैं ट्वीट पढ़ के बताता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ। तो देखिए, यहाँ पे इनका प्रोफाइल है अवधेश कुमार वर्मा जी, और यहाँ पे देखिए इन्होंने क्या लिखे हैं। तो बिजली बिजली निगमों में रिक्त पदों पर अविलंब भर्ती शुरू होना जर, बहुत ज़रूरी है, तभी उपभोक्ताओं की सेवा में सुधार होगा और बेरोजगार युवाओं को रोजगार भी। आज अवर अभियंता, सहायक अभियंता व TG2 के बहुत पद खाली है, जल्द करूंगा एक बार फिर माननीय ऊर्जा मंत्री व प्रबंधन से निर्णायक बात। यानी कि पंद्रह तारीख के इन्होंने ट्वीट में बताया है मेनली रूप से कि जो उपभोक्ताओं को ज़्यादा सुविधाओं के लिए TG2 और जूनियर इंजीनियर जूनियर इंजीनियर या असिस्टेंट इंजीनियर के लिए बहाली होना बहुत ही ज़रूरी है, जिसके रिगार्डिंग जल्द ही एक बार माननीय ऊर्जा मंत्री व उनका जो CMD वगैरह उनसे मुलाकात करूंगा, उन पे बात करूंगा। तो यहाँ पे इन्होंने ट्वीट किए थे पंद्रह तारीख को। तो यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट ने सर से रिक्वेस्ट किए थे कि सर आप जब मीटिंग कीजिएगा ऊर्जा मंत्री जी से, श्रीकांत शर्मा जी से, तो वहाँ पे ज़रूर बहाली TG2 की और जो डेट है एग्जामिनेशन ज़रूर लेने का आप ज़्यादा से ज़्यादा बात कीजिएगा। बहुत सारे कैंडिडेट ने कमेंट किए थे कि सर एग्जामिनेशन का ज़रूर बात कीजिएगा। तो सर वहाँ पे रिप्लाई भी दिए थे कि बिल्कुल मैं बात करूँगा आप लोग के लिए एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग। और लेटेस्ट ट्वीट भी उनका मैं दिखा देता हूँ क्या ट्वीट इनका आया है। तो मैंने बताया था कि 15 तारीख को इन्होंने ट्वीट किए थे, 15 जनवरी को, और यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये ट्वीट है ये 18 जनवरी 2021 के। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे इनका प्रोफाइल है और यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है, बिजली निगमों में अवर अभियंता यानी कि असिस्टेंट इंजीनियर व TG2 के रिक्त पदों पर अविलंब भर्ती शुरू करने के लिए आज माननीय ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा जी से अभी कुछ देर पहले शक्ति भवन में मुलाकात कर गंभीर चर्चा की। ऊर्जा मंत्री ने भरोसा दिया है कि जल्द कार्रवाई शुरू होगी। यानी कि इन्होंने जो अब अवधेश कुमार वर्मा जी है, इन्होंने माननीय ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा जी से मुलाकात करके शक्ति भवन में इस पर चर्चा किया है कि सर बहाली ले लिया जाए टी जी टू के लिए। तो ऊर्जा मंत्री ने आश्वासन दिया है कि बिल्कुल बहाली लेंगे। और ये देखिए यहाँ पे एग्ज़ाम के बारे में मेनली इनमें ट्वीट नहीं है, लेकिन जो दो पंद्रह पंद्रह जनवरी वाले में ट्वीट में बहुत सारे कैंडिडेट ने ट्वीट किए थे कि सर ज़रूर एग्जामिनेशन के बारे में बात किए थे। तो बिल्कुल सर ने बात किए होंगे और ऊर्जा मंत्री ने इस पर बहुत अच्छी खुशखबरी दी है कि जल्दी जल्द बहाली भी आएगा और एग्जामिनेशन भी आप लोग का होगा और यहाँ पे भरोसा दिया है कि जल्दी कार्रवाई शुरू होगी। तो आप लोग के लिए ये था इम्पोर्टेंट न्यूज़। तो आप लोग को क्या करना है, तो आप लोग को तैयारी शुरू कर देना है। जो लोग जानना चाहते हैं कि तैयारी एग्ज़ाम कब आएगा, एग्ज़ाम कब होगा, बहाली कब आएगा, तो ये आप लोग के लिए लेटेस्ट अपडेट आ रहा है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी खुशखबरी है, तो आप लोग तैयारी शुरू कर दीजिए और बहाली के लिए जो वेट कर रहे हैं तो बहाली निश्चित आएगा। और ये था आप लोग के लिए अपडेट। तो अच्छा लगा होगा लाइक करके जाइएगा, चैनल पर नहीं हुए तो सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, अपने दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।